सुप्रभात बच्चों। आज कक्षा नौ के लिए ये कक्षा है। कक्षा नौ जैसा कि कथा नाटक कौमुदी के तहत गार्गी याज्ञवल्क्य संवाद के बारे में आपको पिछली कक्षा में बताया गया था, उसी को आगे बढ़ाते हुए आज मैं आपको बताऊंगी गार्गी का चरित्र चित्रण। गार्गी <clears throat> परिचय। गार्गी महर्षि वचक्रु की पुत्री थी। गर्ग गोत्र में उत्पन्न होने के कारण उसका नाम गार्गी रखा गया था। लोगों की इस दिग्भ्रमित अवधारणा को कि प्राचीन काल में स्त्रियों को शिक्षा नहीं दी जाती थी, इस प्रकरण के माध्यम से दिशा दी गई है कि उस समय स्त्रियाँ पुरुषों के समान उच्च शिक्षा प्राप्त हुआ करती थीं। गार्गी की विद्वत्ता से इसकी पुष्टि भी हो जाती है। गार्गी की मुख्य चारित्रिक विशेषताएँ निम्नलिखित हैं। पहला है परम विदुषी। गार्गी अपने समय की एक असाधारण विदुषी महिला थी। विद्वानों में उनकी गणना की जाती थी। आज भी विदुषी महिलाओं में गार्गी का नाम सर्वप्रथम लिया जाता है। राजा जनक की सभा में उसने याज्ञवल्क्य से ब्रह्म विद्या पर शास्त्रार्थ किया और अपने प्रश्नों से विद्वत समाज को चकित कर दिया था। उनकी शास्त्रार्थ पद्धति भी बड़ी सुलझी हुई और रोचक थी। उन्हें ब्रह्म विद्या, वेद शास्त्रों का उच्च ज्ञान था। उनके समक्ष सभी विद्वान नत सिर रहते थे। दूसरा है निराभिमानी। परम विदुषी होते हुए भी गार्गी सरल हृदय थी। उसे अपने ज्ञान का लेश मात्र भी गर्व नहीं था। याज्ञवल्क्य द्वारा ब्रह्मलोक से ऊपर के प्रश्न करने से मना करने पर वह चुप हो जाती है। वह याज्ञवल्क्य से पुनः प्रश्न करने के लिए ब्राह्मणों से अनुमति मांगती है और प्रश्न के उत्तर से प्रभावित होकर उनकी विद्वत्ता को स्वीकार कर लेती है। वह याज्ञवल्क्य को नमन करती है और वह हठधर्मिणी और कुतर्किणी नहीं है। तीसरा है निर्भीक एवं स्पष्ट वक्ता। गार्गी विदुषी होने के साथ साथ अत्यधिक निर्भीक थी। वह राजा जनक की विद्वभूयिष्ठ सभा में अकेली याज्ञवल्क्य से शास्त्रार्थ करने का साहस रखती थी। उसके प्रत्येक प्रश्न के पीछे उसका आत्मविश्वास और निर्भीकता छिपी हुई थी। शास्त्रार्थ के अंत में वह निर्भीकता पूर्वक सभी विद्वानों से कह देती है कि कोई भी याज्ञवल्क्य को पराजित नहीं कर सकता।
चौथा है सुसंस्कृत एवं शील संपन्ना। गार्गी विदुषी होने के साथ साथ सुसंस्कृत भी है। वह सभी ब्राह्मणों को के क्रोधित होने पर भी क्रोधित नहीं होती है। वह शास्त्रार्थ में याज्ञवल्क्य के लिए विद्वज्जनोचित संबोधन प्रयुक्त करती है। यथा, भगवन गंधर्वलोकाः कस्मिन् ब्रह्मर्षे कुत्र खलु ब्रह्मलोकाः। वह याज्ञवल्क्य के हे गार्गी, ब्रह्मलोकम प्यति अतिक्रम्य ततः ऊर्ध्वस्य तदाधारस्य प्रश्न मा कुरु, अन्यथा चेते मूर्णः पतनं भविष्यति। वाक्य को सुनकर भी उत्तेजित नहीं होती। यह उसकी शील संपन्नता का उत्कृष्ट उदाहरण है। निष्कर्ष रूप में यह कहा जा सकता है कि गार्गी परम विदुषी, निर्भीक और निराभिमानी होने के साथ साथ उच्च कुलोत्पन्न एवं विनीत आदर्श भारतीय महिला है। उसकी बुद्धि तार्किक एवं तीक्ष्ण है। हमें गार्गी जैसी विदुषी भारतीय महिलाओं पर गर्व होना चाहिए। ठीक है बच्चों, इस प्रकार आपका पाठ संपन्न होता है और पाठ पर आधारित कुछ प्रश्न उत्तर हैं जो मैं आपको बता रही हूँ। उनका मैं आपको पढ़ के बता रही हूँ ताकि आपको इसके उच्चारण में कोई परेशानी ना हो। जनकः कः आसीत्? मिथिलाया उत्तर है मिथिलायाः नृपः आसीत्। दूसरा, जनकस्य यज्ञे कुतः ब्राह्मणाः समागताः? उत्तर, जनकस्य यज्ञे कुरु पांचाल देशेभ्यः ब्राह्मणाः समागताः। तीसरा, याज्ञवल्क्यः स्वशिष्यं किम् अकथयत्? उत्तर, याज्ञवल्क्यः स्वशिष्यम् अकथयत्, हे सोमयि, एताः गाः अस्मृद्दुहान् नयतु। चौथा है, जनकस्य होता कः आसीत्? उत्तर, जनकस्य होता अश्वल नाम ब्राह्मणः आसीत्। पांचवा प्रश्न है, ब्राह्मणाः सकोपम किम किमुचुः? उत्तर है, ब्राह्मणाः सकोपम याज्ञवल्क्यम् ऊचुः यदि यत् कथम नः अनादृत्य त्वात्मानं ब्रहिष्ठं मन्यसे। प्रश्न संख्या छः, अश्वलेन पृष्टः याज्ञवल्क्यः किम उत्तरम किमुत्तरम? उत्तर, अश्वलेन परिपृष्टः याज्ञवल्क्यः उदरत् यत् अस्माभिः गोकामनायाम् एवं गां नीतः, न तु ब्रह्मष् ब्रह्मिष्ठत्वाभिमानात्।
उत्तर सात, प्रथमं गार्गी याज्ञवल्क्यं किम पृच्छत्? उत्तर, प्रथमं गार्गी याज्ञवल्क्यम् अपृच्छत् यत् इदं दृश्यमानं पार्थिवं सर्वं सर्वंसु ओतच प्रोतच ताः अपि कस्मिन् खलु ओताः प्रोताश्च। प्रश्न संख्या आठ, याज्ञवल्क्यः गार्गी किं प्रत्युवाच प्रथमम्? याज्ञवल्क्यः गार्गी प्रथमं प्रत्युवाच यत् ताः आपाः वायो ओतच प्रोतांच सन्ति। प्रश्न नौ, ग्राम्या द्वितीय प्रश्नस्य याज्ञवल्क्यः किमुत्तरं दत्तवान्? उत्तर, गार्ग्याः द्वितीय प्रश्नस्य याज्ञवल्क्यम् उत्तरं दत्तवान् यत् आकाशस्त्वक्षरे परब्रह्मणेव ओतश्च प्रोताश्च। प्रश्न दस, याज्ञवल्क्येन प्रयुक्ता गार्गी किं कथयत्? उत्तर, याज्ञवल्क्येन प्रयुक्ता गार्गी ब्रह्मवादं प्रति याज्ञवल्क्यस्य जेता नास्ति इति अकथयत्। प्रश्न ग्यारह, गार्गी याज्ञवल्क्य संवाद नामक पाठ किस उपनिषद से संग्रहित है? बृहदारण्यक उपनिषद से। बारह, गार्गी याज्ञवल्क्य संवाद में यज्ञ करने वाले व्यक्ति कौन थे? कराने वाले। उत्तर, मिथिलाधिपति जनक। प्रश्न तेरह, राजा जनक के यज्ञ में किन देशों से विद्वान आए थे? उत्तर, पांचाल और कुरु देशों से। चौदहवां प्रश्न, जनक के होता यानी यज्ञ कराने वाले पुरोहित का क्या नाम था? उत्तर है अश्वल। पंद्रवा, राजा जनक ने किसको सुवर्ण जटित सींगों वाली हजार गायें ले जाने के लिए कहा? उत्तर है सर्वश्रेष्ठ ब्रह्मविद्य को। प्रश्न सोलह, गार्गी के पश्चात याज्ञवल्क्य से किसने शास्त्रार्थ किया? उद्दालक ने। प्रश्न सत्रह, शास्त्रार्थ में कौन विजयी घोषित किया गया? उत्तर है याज्ञवल्क्य। इस प्रकार आपका पहला पाठ समाप्त होता है। नमस्कार। इसकी लिखित सामग्री मैं आपको प्रेषित कर रही हूँ, वो सब आप लोग अपनी कॉपी में लिखकर मुझसे चेक कराइएगा और ना समझ आने पर तुरंत मुझसे पूछिएगा। नमस्ते।